नमस्कार स्वागत है आपका नाशनल खबर में अगामे विधासभा चुनावों की तयारियों को लेकर सभी राजनितिक दल अपनी अपनी रणनीती बनाने में लगे हुए हैं मोदी सरकार को संसस से लेकर सड़क तक घेरने के लिए विपक्ष को एकजुट करने की कोशिशे तेज हो गई हैं उत्रप्रदेश विधासभा चुनाव को देखते हुए बस्पा लगातार ब्रहमड को साधने के लिए प्रबुद्ध जन सम्मेलन कर रही है इसी वज़े से बस्पा के रास्टे महसचेव सतीश चंद्रमिश्रा इंदनों पुर्वाचल के दौरे पर हैं इस दौरान सतीश चंद्रमिश्रा ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि बस्पा की सरकार बनने के बार हम ग्रामणों का मान सम्मान फिर से लोटाएंगे के फॉर्मिले को आजमाया था लेकिन उनकी ये कोशिश पूरी तरह से फेल हो गई थी उत्तरप्रदेश से बाहर किसी और राज्य में बस्ता कुछ खास असर नहीं दिखा सकी है दरसर पिछे साड़े-चार साल में कई कद्दावर नेता या तो पार्टी छोड़ चुके हैं या फिर मायवती ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है ऐसे में जब इधासबा चुनाव में कुछ ही महीनों को वक्त बचा है तो संगर्थन को फिर से मचबूत करना पार्टी के लिए सबसे बड़ी चुनौती है इसके अलावा ये बास सामने आई है कि 2022 में बस्ता अकेली दंपर्श चनाब लड़ेगी इस दोरन सतीष चंद्र मिश्रा ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि बस्ता की सरकार बनने के बाद हम भ्रामोरों का मान सम्मान फिर से लोटाएंगे उन्होंने कहा है कि बस्ता में किसी भी छोटे दल का विले नहीं होगा और ना क किसी के साथ गडबंदन किया जाएगा यही नहीं बस्ता के प्रबुद्ध जन सम्मेलन के बाद से यूपी की सियासत तेज हो गई है बस्ता ने 2007 विधासभचनाव के पुराने फॉर्मले पर लोटते हुए 23 जुलाई से अयोग्या से ब्रहमणों को साधने के लिए प्रब अब उन्हें कहा था कि सपा और भाजपा ने ब्रहमणों को ठगा है लेकिन अब भैकावे में नहीं आएंगे लिहाजा मायवती ने संगठन को मजबूत करने की कमान खुद समाली है तो आप सभी हमारे साथ ऐसे ही जुड़े गई और भी जानकारी खुजानने के लिए धन झाएंगे मारे से लिएे हमारे संगngulo अे खा बाग94 जा करने सिमारे साली है एम यूड़े मारे संग्म मारे से उे लिए हमारे साली है वाल मारे सिम्छत ब Means ठाभन एमारे तो आखिली हमारे